Hey guys, welcome to episode number 2 of Manali vlog So, hotel में 2 खंटे रेस्ट करने के बाद हम लोगों ने सोचा कि चलते हैं mall road और discover करते हैं क्या-क्या है वहाँ पर So, mall road पे finally हमने पहुँच कर किया वहाँ का मौसम enjoy बहुत ही ultimate मौसम था उस समय और shopping के लिए कुछ देखना चाते थे लेकिन crowd इतना जादा था रश ही रश था चारो तरफ और कुछ एक shops पे गए भी So, finally मैं एक shop में पहुँची जहां पर कुछ gift items अवैलिबल थे So, बचों ने कुछ toys और कुछ एक souvenirs हमने वहाँ से जस्ट पाई किये और निकलने का सोचा So, उसके बाद हमने किया डिनर वहाँ ही किसी लोकल धाबा की अंदर मॉल रोड पे और चल दिये बाक टू आ होटेल So, morning में जट से उठके हम लोग पहुचे ब्रेक्पस्ट करने और वहाँ से ये व्यू थाइप नसरी ना ब्यूटिफुल It was a cloudy day basically और हम लोग थोड़ा लेट हुचिपके थे Because पहले वाले दिन की थकावट नहीं उतर रही थी उसकी वजा से So, हम लोग नौ बचे के राउंड यहां से निखले And जो और्चर्स जिनकी मैंने बात प्रिवियस वीडियो के अंदर की थी तोनों साइड पीच और प्लम के ट्रीज थे जो की बहुत अल्टिमेट लगते थे रास्ते में आता था यह वाटर फॉल And इसके बीच में से निकल कर जाना बहुत ही अल्टिमेट एक्स्पीरियंस मुझे लगा Although थोड़ा सा डर भी फील हुआ लेकिन स्टिल यह जो एक्सपीरियंस था कभी नहीं भूल पाएंगे इसे And यहां से हम लोग निकल रहे थे रोतांग पास के लिए Although लोकल से पूछा तो नों ने बताया कि वहां पहुँचने के लिए आपको अली मॉनिंग निकलना चाहिए था पांच बजे के आज़ पास But हम लोग इतना चलती नहीं उठे And we thought के चलो जी निकलते हैं नौ मजे के आज़ पास So this was the way to रहतांग पास रास्ते में आपको बहुत रांगी एक्टिविटीज हुहां पर दिखेंगी Adventurous activities like a hot air, balloon and paragliding, rafting साथ साथ चलती ही जाएंगी साथी साथ आपको on way मिलती है यहां से आप वो dresses जो है वो rent पे ले सकते हो Because उपर जो है वो काफी ठंड होती है तो it's better के यहां से आप कपड़े जो है वो लेके जाएए लेकिन मैं आपको advice करूँगी कि आप जो है यह जो dresses है यह उपर वहां पहुंचकर ही रेंट पे लीजिए वहां पर भी रास्ते में आपको बहुत सी shops मिलेंगी जहां से आप यह रेंट पे ले सकते हैं और इस रास्ते पर चलते ही जो व्यू था वो बिल्कुल चेंज हो चुका था वहां पर जो hills थी हो totally green थी और यहां पर जो snow-covered mountains थे वो अब नजर आने लग पड़े थे और enthusiasm level अब बढ़ता ही जा रहा था कि very soon we are going to be there in snow So, यहां hills पर जगा जगा से waterfall जो है वो गिरते हुए दिख रहे थे लेकिन यह वाला जो waterfall था यह best था अभी जाते हुए तो नहीं लेकिन वापसी में हमने यहां पर रुपकर खूब enjoy किया और यहां पर maggie, kulcha जो भी था खाया और फिर आगे की और निकले थे इस समय जो weather था I cannot define किस तरह का था जो भी मैं कहूंगी वो कम पढ़ जाएगा बेकॉज जो यहां पर capture किया हुआ है वो उस beauty को बिलकुल नहीं बताज़ता जो की actually वहां पर experience की थी और वो जो तो उपर जाते हुए आपको मिलेगी यह blue water lake यहां पर कुछ लोग रुप कर enjoy कर रहे थे बट हम लोग अल्रेडी बहुत लेट थे तो हमने यहां पर time waste करने का नहीं सोचा और जैसे ही हम उपर पहुँचे तो हमें दिखा इतना बड़ा jam और फिर भी mind में ता कि शायद पहुँच जाएंगे कोई ऐसे दिक्कत नहीं आएगी जादा से जादा एक घंटा लगेगा और हम रोतांग पास होंगे लेकिन local drivers जो थे उन्होंने बताया कि जो jam है it's not a normal jam यहां पर आपको चार से पांच घंटे लगेंगे अगर अभी हम यहां पर होते हैं तो तब भी हम चार पांच घंटे तक उपर पहुँच पाएंगे जिससे सभी बहुत दीर motivated हो गए और कुछ देर वेट करने के बाद हमें लगा कि नहीं कुछ फाइदा नहीं है because पहुँचते भी तो वह 6 या 7 बजे के आसपास और फिर वापसी का भी थ तो हमने सोचा नहीं चलो वापिस चलते हैं because आठ बचे तक वहां पर रहना ना तो इंजॉय हो पाता तो वहां से लिया हमने यू टर्म और चल दिये हम बैक टू पर वहां पर और जादा रुपने का रिस्क हम नहीं लेना चाहते थे और और ऑन वे जब हमने ये मैली कुच तो यहां रुपकर थोड़ा टाइम स्पेंड किया और करी ओन किया पाराग्लाइडिंग जो है वो मनाली कुलू अभी तक सभी जगा देखकर आये थे और माइंड में था भी कि शायद करें लेकिन जब यहां पर तांग में आकर पैराग्लाइडिंग करते हुए लोगों को देखा तो वो जो एक्सपीरियेंस था वो उन एक्सपीरियेंसे से कंपेरेबल बिल्कुल नहीं था तो हम लोग यहां से चल दी अटल टनल की तरफ और वहां पर भी जो मौसम था वह बहुत थंडा मौसम था ऐसा नहीं तील हो रहा था कि हम रोतांग से आया तो यहां पर ठंड कम है एकुली वहां पर भी ठंड थी और यहां शाम होती जा रहे थी तो टेमपरेचर जो है वह गिरता जा रहा था आठर टैनल पर कुछ टाइम हमने स्पेंड किया और आभी भी वापेश होटेल जाने का दिल नहीं था तो हमारा जो नेक्स देस्टिनेशन था वो था सिसू विलेच जो कि ला हॉल में है और यहां पर भी जो स्नो केप्ट माउंटेंज हैं वो साथ ही चलते जा रहे थे मौसम बहुत अच्छा था और ब्रिसलिंग होनी यहां पर स्टार्ट हो गई थी तेमपरेचर जो है वो गिरता जा रहा था लेकिन आभी बहुत चीजे कुछ एक्स्प्लोर करने के लिए पड़ी हुई थी तो हम लोग चलती है सिसू विलेज की तरफ अगर आप उन में से एक हैं जिने हिल्स तो पसंद है लेकिन वहां का शोर और भीड भार नहीं तो दिस इस दो प्लेस टूबी आड़ सिसू विलेज जो है वो एक ओफ लोकेटेड प्लेस है और यहां पर आपको ट्राफिक जो है वो बिल्कुल नहीं दिखेगा moreover activities इतनी तरह की हैं यहां पर आप camp कर सकते हैं उसके अलावा zip lining उसके अलावा waterfalls हैं कितनी चीजें हैं देखने को लेकिन जो best part मुझे लगा वो था यहां की calmness और वो जो peace हम चाते हैं जिसकी वज़ा से हम hills पे जाना चाते हैं वो आपको यहां आकर मिलेगी अभी तो यहां पर snow नहीं थी लेकिन winters में यहां totally snow से covered होता है यह जो पूरे mountains है और वहां उस समय जो नजारा होगा वो देखने लायक होगा अभी लिस्ट में वो एक मनाली से भी ज्यादा मज़ा मुझे यहां पर आया बेकॉज ट्राफिक नहीं था और जो व्यूस थे और जो वहां पर बैटके एक जो चाइन जॉए की अल्टीमेट थी तो सारा दिन बहां स्नो कैप्ट माउंटेन में गुजारने के बाद और और आल्मोस्ट रोतां को टच करके वापस आने के बाद सिसू में कुछ टाइम गुजारा और अब टाइम था वापस मनाली पहुचने का और रास्ते में लगी थी जोरो से भूख सो वी स्टेड अट प्लेस अंकल्स फूद के राज वहां पर हमने किया दिनर अब्स अब्स रेस्टरांट इस वेरी नाइस अगर आप उस रास्ते से आ रहे हैं तो डेफिनेटली यहां पर फूद जो है वो राई कीचिये सो थांक य। लूख सूवाचिंग व्लोग झाल